नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का स्टडी Glows पर। आज के सिनेरियो में चारवाक को मानने वाले लोग कम नहीं हैं। चारवाक ने कहा कि जब तक जियो मौज में जियो, चाहे फिर किसी के दूसरे के रिसोर्सेज क्यों ना हो, उसको अपना समझो और अपना समझ के जियो, आराम से सुख चैन में जियो। चारवाक ने यह भी कह डाला कि अगर आपके हाथ में आज कबूतर है तो कबूतर को छोड़ो मत, पता नहीं कल मोर हाथ आए या ना आए, चाहे उधार का घी लेकर पियो, लेकिन चारवाक कहते हैं कि मौज में जियो। लगता है कि इस ऑफिसर ने, जिसने अपने आप को ऑफिसर बताया, चारवाक को कुछ ज्यादा ही फॉलो कर लिया। हम लोग आज एक ऐसे व्यक्ति के बारे में बात करने वाले हैं जिसने अपने आप को एक पीएमओ का ऑफिसर, ऑफिसर बताया और जम्मू कश्मीर के अंदर वो पहुंच गया। एक बार नहीं, दो बार पहुंच गया। देखेंगे कि इस व्यक्ति की स्टोरी क्या है, ये वाकई में अपने आप को ऑफिसर क्यों बता रहा था और इसको पकड़ा कैसे गया है। जानते हैं पूरी इसकी स्टोरी और देखेंगे कि किस तरीके से इसने उस रुतबे को, जेड प्लस सिक्योरिटी को, बुलेट प्रूफ जो व्हीकल होता है उसको यूज किया और आराम से मौत जो है वो निकाली है जम्मू कश्मीर में। मतलब चारवाक को बहुत अच्छे से गजब तरीके से फॉलो किया है। चलिए, सिद्धांत सर ने आप लोगों के लिए एनसीईआरटी हिस्ट्री जो है उसके लिए गजब का कोर्स जो है वो लॉन्च किया है। बाय लैंग्वेज ये कोर्स है। इस कोर्स के अंदर सबसे खास बात यह है कि जब आप इस कोर्स को लेते हैं तो आप लोगों को पीडीएफ मटेरियल जो है वो अवेलेबल होता है, टेस्ट सीरीज आपको अवेलेबल होती है, आपको कूपन कोड एनसीईआरटी यूज करना है, 25% डिस्काउंट जो है वो आप लोगों को इस कोर्स में मिल जाएगा। चलिए सबसे पहले कुछ पिक्चर्स मैं आप लोगों को दिखाता हूं। एक कोट छोटा सा है, मैं पहले आपको उसी से रूबरू करवा देता हूं कि मनुष्य जब तक जीवित रहे सुख पूर्वक जिए। चारवाक कह रहे हैं ऋण करके भी घी पिए, अर्थात सुख भोग के लिए जो भी उपाय करने पड़े वो करें। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि इस इंसान ने अपने आप को बहुत अच्छे से जो है वो तैयार किया है चारवाक के रूप में। दूसरों से उधार लेकर भी भौतिक सुख साधन जुटाने में हिचके नहीं। ले लीजिए उससे कोई भी, आपको टैबलेट चाहिए, लैपटॉप चाहिए, वर्दी चाहिए या फिर कोई ऑफिसर की पोस्ट चाहिए तो आप लोग ले सकते हैं। देखिए ये जो व्यक्ति है इसका नाम है किरण भाई पटेल, जो कि गुजरात से आता है। जिन ऑफिसर्स के साथ में, जिन गनमैन्स के साथ में सीआरपीएफ के जो जवान हैं उनके साथ में फोटो खिंचवा रहा है। जम्मू कश्मीर के अंदर ये पहुंच चुका है, ठीक है। फिर देखिए मंदिर में जाता है, बहुत सारे ऑफिशियल्स जो हैं इसके साथ में रहते हैं। मतलब ये व्यक्ति चाहता है कि मेरे इर्द गिर्द जो है वो गजब की सिक्योरिटी रहे। इसके बाद में ये कई ऐसे फोटोज जो है वो पोस्ट करता है अपने ट्विटर हैंडल पर, जिसके कारण इसका रुतबा जो है वो गुजरात के अंदर और बढ़ता है, गुजरात का ही रहने वाला है, ठीक है। जम्मू कश्मीर के अंदर जब वादियों में घूमता है तो घूमते वक्त इसके साथ में सिक्योरिटी है सीआरपीएफ की, यहां तक कि जेड प्लस सिक्योरिटी जो है वो भी इसने हासिल की कि आगे पीछे जो है वो गाड़ियां चल रही हैं इसकी। जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में लेने क्या गया था, पहले बात तो ये है।
खैर, ये बात तो सीधी है कि फ्रॉड करने के लिए जो है ये जम्मू कश्मीर में पहुँच गया था, लेकिन एक बार नहीं, दो बार। फरवरी के अंदर भी ये गया था और उसके बाद में अब रिसेंटली जो है मार्च के अंदर भी गया है। तो 16 मार्च को इसको ट्रैप कर लिया गया है, इसको पकड़ लिया गया है। इसने वाकई के अंदर पीएचडी जो है वो डिग्री कर रखी है। पुलिस जो है उसको खंगाल रही है कि वाकई में इसने पीएचडी की डिग्री जो है वो सही की है कि नहीं की है, वो भी कहीं फर्जी तो नहीं है। तो सबसे पहले न्यूज के बारे में हम लोग जान लेते हैं कि in Jammu Kashmir the police have arrested a thug who used to call himself an officer. तो अपने आप को ये जो किरण भाई पटेल है ये क्या बता रहा है, ऑफिसर बता रहा है। नाम देखिए, किरण भाई पटेल है, गुजरात का रहने वाला है। इसने अपने आप को Additional Director in PMO बताया है। तो पीएमओ के अंदर एडिशनल डायरेक्टर होना, आईएएस ऑफिसर होना बहुत बड़ी बात होती है। इसको जेड प्लस सिक्योरिटी दी गई, बुलेट प्रूफ एसयूवी दी गई, फाइव स्टार होटल के अंदर ये रुकता था और फिर अब जो है इसको क्या कर लिया गया है, अरेस्ट कर लिया गया है। पूछताछ चल रही है, लेकिन कुछ भी चीज जो है वो ओपन नहीं की गई है। यही नहीं है, इसके साथ में इसने ये कहा कि हम लोग गुजरात के अंदर किस तरीके से टूरिज्म को प्रमोट जो है वो कर सकते हैं, और ये भी कहा कि जम्मू कश्मीर के अंदर एक जगह है दूध पथरी, काफी गजब की जगह है, आप लोग जाइएगा कभी जम्मू कश्मीर जाएँ तो बहुत सुंदर लैंडस्केप है। तो ये कहा कि दूध पथरी जो है उसको टूरिज्म के अकॉर्डिंग कैसे जो है इंप्रूव कर सकते हैं, और इसने विजिट किया है जम्मू कश्मीर के अंदर वापस से, अगेन जो है विजिट किया, उस समय जो है इसको अरेस्ट किया गया। इस पर आईपीसी की जो सेक्शंस हैं 419, 420 का केस, 467, 468, 471 आईपीसी जो है वो इस पर लगाई गई है और अब अरेस्ट कर लिया गया है। ये व्यक्ति वाकई में गुजरात से आया जम्मू कश्मीर के अंदर, अपने आप को पीएमओ का ऑफिसर बताया ताकि सभी सिक्योरिटी, सारी फैसिलिटीज जो है उनको ये लाभ ले सके, उनका बेनिफिट ले सके, ताकि सभी मौज जो है वो चारवाक की तरह ले सके। यही नहीं है, बहुत सारे ऑफिसर जो है पूरे साल के अंदर भारत के अंदर अरेस्ट होते हैं। कोई पीएमओ का अपना अधिकारी बताता है, कोई इनकम टैक्स ऑफिसर बताता है। रियलिटी में हुआ क्या कि इसका जो ट्विटर हैंडल है उस ट्विटर हैंडल पर पूरी जानकारी इसकी दी हुई थी, कई सारी फोटोज थी, कई नेता जो थे लीडर्स उसके साथ में फोटो थी। जब उनसे पूछताछ की गई कि वाकई में ये व्यक्ति जो है वो है क्या, क्या इसकी बैकग्राउंड हिस्ट्री है, तो जब उनसे पूछताछ की गई, ट्विटर हैंडल पर देखा गया 1000 के आसपास इसके फॉलोअर हैं। जब उनसे पूछताछ की गई तो वाकई में पता चला कि ये व्यक्ति जो है वो फ्रॉड है, क्योंकि पुलिस को कहीं ना कहीं डाउट होता है। और जैसे ही डाउट हुआ तो पूछना शुरू कर दिया, और जैसे ही पूछना शुरू किया तो सारा कच्चा चिट्ठा जो है वो सामने निकल कर आ गया।
तो भारत के अंदर बहुत सारे फ्रॉड ऑफिसर जो है वो घूमते रहते हैं। इसलिए आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि जब भी आप किसी भी ऑफिसर से बात करें तो जल्दी से उसके इन्फ्लुएंस में ना आए, क्योंकि आप भी अपने आप के अंदर एक रुतबा रखते हैं। क्योंकि आपके सामने कोई ऑफिसर आता है तो आप उसे जल्द ही जो है वो इन्फ्लुएंस हो जाते हैं कि यार देखो ऑफिसर है। तो आप तब तक उस पर बिलीव ना करें जब तक कि उसके पास में कोई यानी कि गजब की हिस्ट्री ना हो। हिस्ट्री मतलब आपको पता हो कि ये वाकई में यूपीएससी या किसी पीसीएस से सेलेक्ट होके आया है, उसका आईडी कार्ड वगैरह हो उसके पास में, तब जाकर आप उस पर बिलीव करें। ठीक है? तो ऐसे फ्रॉड से जो है वो आप लोगों को जरूर बचना है। दीपक इंदौरा ऑफिशियल, आप लोग मुझे टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं। स्टडी Glows आप लोगों के लिए बहुत जबरदस्त कंटेंट लेकर आता है। सिद्धांत सर जो है वो आपके लिए गजब की मेहनत कर रहे हैं। नॉलेज is power, ये हमारी टैगलाइन है। सेशन को शेयर करना मत भूलिए जी, और जिन्होंने जिन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you, जय हिंद।